रिलायंस इंडस्ट्रीज के बोर्ड ने ग्रुप की रिटेल कंपनी रिलायंस रिटेल में नॉन प्रमोटर हिस्सा यानी कि इक्विटी शेयर कैपिटल को घटाने को मंजूरी दे दी है। शेयरधारकों को इन शेयरों के बदले तेरह रुपए प्रति शेयर के हिसाब से भुगतान किया जाएगा। मुकेश अंबानी के रिटेल कारोबार का वैल्यूएशन 12.31 लाख करोड़ रुपए है, जो कि रिलायंस इंडस्ट्रीज के कुल मार्केट कैपिटलाइजेशन यानी कि 18.01 लाख करोड़ का ये 70 फीसद है। दूसरी ओर रिलायंस इंडस्ट्रीज ने अपनी फाइनेंशियल सर्विसेज कंपनी रिलायंस स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट लिमिटेड यानी कि RSIL के डिमर्जर के लिए रिकॉर्ड डेट 20 जुलाई तय रखने का ऐलान कर दिया है और डिमर्जर के बाद इसका नाम बदल करके जियो फाइनेंशियल सर्विसेज यानी JFSL हो जाएगा। पिछले महीने डिमर्जर पर नियामकीय मंजूरी मिलने के बाद कंपनी की बोर्ड बैठक में इसको लेकर के ये फैसला लिया गया है। लेकिन सर, सवाल रिलायंस रिटेल को लेकर के आखिर में निवेशक खुश क्यों नहीं है, निवेशक नाराज क्यों है इससे?
आमतौर पर कंपनियों के बायबैक निवेशकों को खुश करते हैं। विपुल, आपका सही सवाल है।
बिल्कुल
जब कंपनियां बायबैक करती हैं तो लोगों को लगता है कि कंपनी अपने खाते से, अपने रिजर्व से पैसा देकर स्टॉक्स वापस खरीद रही है, उनको बेहतर रिटर्न दे रही। पर Reliance जैसी कंपनी जिसको आमतौर पर निवेशकों की संस्कृति बढ़ाने के लिए माना जाता है, उसे लेकर रिलायंस रिटेल का का जो बायबैक शुरू हुआ है उसे लेकर काफ़ी नाराजगी और गुस्सा है। बल्कि गुस्सा इस तक तक है कि लोग कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल में शिकायत करने की तैयारी कर रहे हैं। माजरा यह है कि रिलायंस रिटेल लिस्टेड कंपनी नहीं है, पर अनलिस्टेड मार्केट में रिलायंस के शेयर, रिटेल के शेयर ट्रेड होते हैं जो कि कंपनी के कर्मचारियों को और बाकी लोगों को दिए गए हैं। जो चर्चा में चल रही है वो ये है कि अनलिस्टेड मार्केट में रिलायंस रिटेल का शेयर सत्ताईस सौ रुपये के आसपास था, किसी ने कोई छब्बीस सौ रुपये बता रहा है, कोई तीन हज़ार रुपये बता रहा है। Reliance इसकी वापसी कर रहा है, बायबैक कर रहा है तेरह सौ बासठ रुपये में। आमतौर पर आठ सौ रुपये के आसपास का शेयर था, ऐसा माना जाता है। अब यहाँ से निवेशकों को, जिन्होंने सत्ताईस सौ रुपये में ये शेयर किसी अपने जानने वाले से या कंपनी के एम्प्लॉय से खरीदा था, उन्हें सीधा नुकसान होता दिखाई दे रहा है। तो एक दुविधा की बात यह है कि Reliance का जो वैल्यूएशन, जो दो विशेष फर्म, जिन कंसल्टिंग फर्मों को Reliance ने अपने साथ जोड़ा था, जिन कंसल्टिंग फर्मों ने इस, इसकी इसकी सलाह दी थी, ये वैल्यूएशन बहुत सारे निवेशकों को को पसंद नहीं आ रहा है और उनको लग रहा है कि उनको नुकसान हो रहा है। पहली चीज़ तो ये है, ये वैल्यूएशन जिन कंपनियों ने, जिन दो कंसल्टेंट ने सजेस्ट किया था, जिनके आधार पर अभी आपको कंपनी का वैल्यूएशन भी बताया बताया गया है, उनका मानना यह है कि कंपनी के शेयर की वास्तविक वैल्यू यही है, सत्ताईस सौ रुपये नहीं है। अब दूसरी बड़ी दुविधा जो जो Reliance के वैल्यूएशन, रिलायंस रिटेल के वैल्यूएशन को लेकर है, जितना वैल्यूएशन इस शेयर के हिसाब से रिलायंस रिटेल का बनता है उस हिसाब से तो फिर Reliance की पूरे समूह में सबसे बड़ी कंपनी यही है।
बिल्कुल
फिर तो रिलायंस इंडस्ट्रीज जो कि सबसे बड़ी फ्लैगशिप कंपनी है, जो पेट्रोलियम में है, वो भी उतनी बड़ी कंपनी नहीं। ये भी एक बड़ी दुविधा है भीतर कि इस वैल्यूएशन के आधार पर क्या रिलायंस रिटेल इतनी बड़ी कंपनी है, और रिलायंस रिटेल इतनी बड़ी कंपनी है तो इसके कारोबार में, इसके कामकाज में में ऐसी इतना विस्तार या इतना इतना फैल, इतना रेवेन्यू की संभावनाएं नहीं दिखती हैं और इस वजह से Reliance का ये पूरा पूरी मुहिम बाजार में चर्चा की और विवादों की की वजह बनी हुई है।
साथ ही सर, अनलिस्टेड मार्केट में जो लोग पैसे लगाते हैं उनके लिए एक तरीके से एक नज़ीर बन गया क्या? क्या सीख मिलती है सर इससे?
बिल्कुल, ये सबक है बहुत बड़ा। अनलिस्टेड मार्केट भी है भारत में, अनलिस्टेड मार्केट में लोग शेयर खरीदते हैं। अगर आप अनलिस्टेड मार्केट से भी स्टॉक खरीदते हैं तो जरा थोड़ा समझ कर हिसाब किताब लगाकर और रिसर्च के जरिए खरीदिए। देश की सबसे बड़ी स्टॉक मार्केट की सबसे दोस्त, निवेशकों की सबसे दोस्त कंपनी के शेयर में अनलिस्टेड मार्केट में लोग क्या कह रहे हैं और क्या झेल रहे हैं आपके सामने है। उन्होंने सत्ताईस सौ तीन हज़ार रुपये में शेयर खरीदा था और कंपनी उसका बायबैक तेरह चौदह सौ रुपये में कह कर रही है। अनलिस्टेड अनलिस्टेड मार्केट खतरों से, उतने ही खतरों से और ज़्यादा बड़े खतरों से भरपूर है, इसलिए समझना ज़रूरी ज़रूरी है कि अनलिस्टेड मार्केट में निवेश करने से पहले आपके पास पूरी जानकारी होनी चाहिए।